तो ये क्वेश्चन को ध्यान से देखते हैं, क्वेश्चन आपका क्या है, ये compound interest का क्वेश्चन है। बोलता है कि ऐसा सीन है कि compound interest जो है बारह हज़ार पे, रेट बताया नहीं इसने, एक्स परसेंट रेट है डेढ़ साल के लिए, वो कितना है थ्री एट फोर जीरो, कंपाउंडिंग हुआ है ईयरली का। फिर बोलता है कि what will be the compound interest on the same sum at the same rate for the same time period. लेकिन यहाँ पे ट्विस्ट क्या है कि कंपाउंडिंग को इसने क्या बोल दिया, हाफ ईयरली बोल दिया। आते हैं, देखिए अभी जो हम लिख रहे हैं इसका यूज करके क्वेश्चन सॉल्व नहीं करेंगे कि जानना जरूरी है। आर इफेक्टिव कैसे निकालते हैं। फर्स्ट के लिए एक्स था, क्या दूसरा साल कंप्लीट हुआ है? ना भैया, दूसरा साइकिल कंप्लीट नहीं हुआ, उसका आधा गया है। आधे में रेट कितना आएगा, एक्स बाई टू आएगा, तो अब x plus x by two लिखते, दोनों को मल्टीप्लाई करके लिख लेंगे तो x square by two hundred, ये आपका आर इफेक्टिव होगा। लेकिन ऐसा करने में ना टाइम वाइम ज़्यादा जाएगा, तो ये हम करने वाले नहीं हैं। बताइए compound interest कितना आया है, टोटल compound interest इसका बन के आया है थ्री एट फोर जीरो और प्रिंसिपल कितना है वन टू पे एक दो तीन शून्य। क्या हम रेट निकाल लें यहाँ पे कि कितना परसेंट है? अगर हम परसेंटेज निकाल लें ना, सो थ्री एट फोर जीरो नीचे आप ये लिखे बारह हज़ार और सौ से, मतलब हम ये जानना चाहते हैं कि जो थ्री एट फोर जीरो वो प्रिंसिपल का कितना परसेंट हुआ है। तीन शून्य से गया और बारह तिया छत्तीस दो बत्तीस परसेंट। कहन इसका मतलब क्या है, डेढ़ साल में इसे थर्टी टू परसेंट इंटरेस्ट मिला है। एक बार एक्स था, दूसरी बार एक्स बाई टू हो गया। अभी ये बताने की कोई ज़रूरत ही नहीं है कि एक्स का वैल्यू ट्वेंटी परसेंट होना है, एक्स का वैल्यू ट्वेंटी होना है ये बोलिए, क्योंकि एक्स परसेंट दिया तो एक्स का वैल्यू ट्वेंटी। कैसे आप पूछ सकते हैं, तो देख लीजिए, अगर एक्स ट्वेंटी है तो आर इफेक्टिव कितना होगा दोस्त, ट्वेंटी प्लस इसका half ten plus two hundred by hundred, ठीक है, कितना गया थर्टी टू परसेंट आ गया ना, थर्टी टू दिख रहा है। तो हमें पता चल गया कि भैया एक्स का वैल्यू कितना है, ट्वेंटी है। फिर बोला है कि कंपाउंडिंग हाफ ईयरली हुआ है, सो आ जाते हैं अभी for half yearly compounding, half yearly, half yearly के केस में जो आपका रेट होना है वो कितना हो जाएगा टेन, तीन साल के लिए या फिर थ्री साइकिल के लिए, एन का वैल्यू कितना हो गया थ्री। तो फिर हमें क्या चाहिए, क्वेश्चन में दिया है, हाँ compound interest चाहिए ना, तो आइए अमाउंट कितना हो जाएगा अगर देखें तो, या फिर ऐसे कर लेते हैं ना कि अमाउंट अगर निकालना है तो प्रिंसिपल का मल्टीप्लाइंग फैक्टर से थ्री टाइम्स मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। प्रिंसिपल आपका कितना है, किधर गया रे, वन टू पे ट्रिपल जीरो, वन टू पे ट्रिपल जीरो, और टेन परसेंट के कॉरेस्पॉन्डिंग क्या होता है, मल्टीप्लाइंग फैक्टर होता है, ग्यारह बटा दस हो जाएगा।
तो ग्यारह बटा दस का क्यूब कर लीजिए, क्यूब करने से कितना आ जाएगा, बारह गुना एक तीन तीन एक, ये हो गया। सो फिर हम सी आई निकाल लेते हैं, C I equal to A minus P, और एक कर लेते हैं और इसका वैल्यू कितना आ जाएगा, three nine seven two, three nine seven two. उम्मीद है आपको ये बातें समझ में आ गई होगी कि हमने ऐसा कैसे किया, क्यों हमने डायरेक्टली थर्टी टू परसेंट कैलकुलेट किया, क्योंकि उसके बाद जो है गेस करना थोड़ा आसान हो गया, अदरवाइज कैलकुलेशन थोड़ा लेंदी हो जाता। ठीक है, एक और बात, ये जो लास्ट में हमने किया है ए ना करके हम रेशियो का भी यूज कर सकते थे, थ्री थ्री वन का भी यूज कर सकते थे, उससे भी बहुत ही जल्दी आंसर आ जाता। कर ही लेते हैं फिर। तो इसका जो मेथड टू हो सकता है ना, सी आई का मेथड टू, उसमें हम आर इफेक्टिव भी तो निकाल सकते हैं। आर इफेक्टिव अगर निकाला तो कितना आ जाएगा, याद है, three x plus three x square by hundred plus x cube by एक पे चार शून्य, ऐसे बोले थे, कितना हो गया, थ्री एक्स का मतलब हो गया thirty plus three x square, तो ये आ गया आपका कितना है थ्री प्लस एक्स क्यूब हज़ार बाई दे, तो ये आ गया आपका कितना एक बटा दस, जीरो पॉइंट वन। आर इफेक्टिव हो गया थर्टी थ्री पॉइंट वन परसेंट। तो फिर सीधे सी आई आप निकाल सकते थे बारह पे तीन शून्य का थर्टी थ्री पॉइंट वन परसेंट, और ये दोस्त कितना आ जाएगा बारह छत्तीस एक सैंतीस, छत्तीस तीन उनचालीस, थ्री नाइन सेवन टू। तो आप कैसे भी करें आंसर तो सेम ही आना है। उम्मीद है आपको दोनों मेथड समझ में आ गया होगा। अगर कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछ लेना।
तो अगर ये वीडियो ने किसी भी तरह से आपको मदद पहुंचाई हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, और चैनल पे नए हैं तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करें, क्योंकि यहाँ पे सारे बेस्ट PYQ का Solution मिलेगा आपको डिटेल में। और अगर हम यहाँ पे कोई कॉन्सेप्ट डिस्कस करते हैं तो उठाएंगे बेसिक से, लेके जाएंगे टॉप तक। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए Solution के साथ और एक नए कॉन्सेप्ट के साथ।